सबसे पहले हम जानते हैं Series connection of resistor, यानी कि resistor का जो Series कनेक्शन है वो किस तरह से होता है। तो, तो उसको आइडेंटिफाई करने के लिए यहाँ पे मैंने एक डायग्राम स्केच किया हुआ है जिसको आप देख सकते हो। जैसे एक पार्ट है, मान लीजिए कोई भी पार्ट हो मोबाइल का, speaker, mic, vibrator, SIM, memory connector या कोई भी आईसी, जो भी पार्ट हो सकता है ये। तो इस पार्ट को अगर वोल्टेज चाहिए तो वोल्टेज हम बैटरी से देते हैं, तो बैटरी जो वोल्टेज सप्लाई करता है वो होता है 3.7, या इसको अलग वोल्टेज चाहिए तो वो पावर आईसी से भी ले सकता है, तो पावर आईसी भी कोई वोल्टेज इसको सप्लाई कर सकता है। तो कोई भी वोल्टेज हो, तो अगर ये वोल्टेज इसके लिए अगर ज़्यादा हो रहा है तो उसको कंट्रोल करने के लिए हम बीच में इस तरह से एक resistor को डाल सकते हैं। तो इस तरह से एक resistor डालने पर क्या होगा, ये resistor उस वो जो वोल्टेज आ रहा है उसको थोड़ी सी कम करके इसको दे देगा। यानी कि यहाँ पे मानिए 3.7 वोल्ट आ रहा है तो resistor के बाद जो वोल्टेज पार्ट को मिलेगा वो क्या होगा, less than 3.7 according to the value of resistor. तो दोस्तों इस साइड में जो वोल्टेज आएगा वो resistor के वैल्यू पे डिपेंड होगा। ये resistor के वैल्यू अगर कम है तो इसमें ज़्यादा वोल्टेज आएगा और resistor का वैल्यू अगर ज़्यादा है तो इस साइड में जो वोल्टेज होगा वो कम आएगा। तो resistor का जो मेन पर्पस होता है वोल्टेज को कंट्रोल करना होता है। तो अगर ज़्यादा ज़्यादा वैल्यू वाले resistor है तो ज़्यादा वोल्टेज को कंट्रोल करेगा और कम वैल्यू वाले resistor है तो कम वोल्टेज को कंट्रोल करेगा। तो ये डिपेंड करता है इस पार्ट को कितना वोल्टेज ज़रूरत है, उसी मुताबिक ये जो resistor है उसका वैल्यू यहाँ पे रखा गया होता है। तो इस तरह से अगर कोई resistor कनेक्टेड है तो उसको हम Series कनेक्शन कहते हैं। तो इस तरह का resistor का कनेक्शन आप देख सकते हो। जैसे इस पार्ट को वोल्टेज देने के लिए दो लाइनें यूज की गई है, एक पॉजिटिव लाइन और एक नेगेटिव लाइन। तो ये जो resistor है इसका दोनों लाइन, इसका दोनों पॉइंट पॉजिटिव लाइन में ही है। इसका ए इंड भी पॉजिटिव लाइन में है और जो दूसरा इंड है वो भी पॉजिटिव लाइन में ही है। मतलब निगेटिव से इसका डायरेक्ट कोई कनेक्शन नहीं है। पार्ट के थ्रू ये निगेटिव से कनेक्शन हो सकता है, लेकिन डायरेक्ट इसका जो कनेक्शन है वो निगेटिव लाइन से नहीं है। तो इस तरह से अगर कोई resistor कनेक्टेड है तो उसको हम Series कनेक्शन बोलते हैं। तो, तो दोस्तों अगर ये जो 3.7 वोल्ट है उसको थोड़ी सी कम करके इस पार्ट को अगर सप्लाई करना है तो हम resistor को इस तरह से Series में जोड़ते हैं। यानी कि मानिए अगर 3.7 यहाँ पे है लेकिन पार्ट को 3.5 के करीब में अगर वोल्टेज इसको ज़रूरत है तो हम इस तरह से resistor जोड़ के थोड़ी सी वोल्टेज को कंट्रोल करके इस पार्ट को हम सप्लाई कर सकते हैं। या तो इसका एक और पर्पस क्या होता है, अगर ये वोल्टेज समटाइम्स किसी कारणवश ये ज़्यादा आ जाता है तो उस वोल्टेज को कंट्रोल करके इसको बैलेंस वोल्टेज देने का काम भी इस तरह का resistor किया जाता है। तो दोस्तों Series कनेक्शन में लगने वाला जो resistor है वो कितने वोल्ट को कंट्रोल करेगा वो हम इस तरह की फार्मूला से हम उसको कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इसका जो फार्मूला है वी आर, यानी कि वोल्टेज अपोज्ड बाय resistor, यानी कि कोई भी resistor कितने वोल्ट को अपोज करेगा, कितने वोल्ट को रोकेगा अगर वो Series में कनेक्टेड है। तो इसका फार्मूला ये है V R equals to I into R. I का मतलब हो जाता है करंट, जिसे हमें एम्पियर में रख के कैलकुलेशन करना है, और आर का मतलब हो जाता है रेजिस्टेंस, जिसको हमें ओम में रख के कैलकुलेट करना है। अगर एक करंट मिली एम्पियर में दिया हुआ है तो उसको आपको एम्पियर में चेंज करना होगा, और किलो एम्पियर में है फिर भी उसको आपको एम्पियर में चेंज करना होगा। और, और ये जो रेजिस्टेंस है ये अगर किलो में है तो उसको भी आपको ओम में कन्वर्ट करके फिर एक कैलकुलेशन करना पड़ेगा। तो दोस्तों ये फार्मूला को यूज़ करके हम एक resistor द्वारा कंट्रोल होने वाली जो वोल्टेज है उसको हम निकाल सकते हैं, और ये सिर्फ Series कनेक्शन के लिए फार्मूला लागू होता है, लेकिन अगर resistor पैरेलली कनेक्टेड है तो इसके ये फार्मूला काम नहीं करेगा। तो दोस्तों इस तरह से आपको पता चल गया होगा कि हम एक जो resistor होता है मोबाइल के बोर्ड में उसको Series में क्यों कनेक्शन किया जाता है और Series का कनेक्शन किस तरह से होता है, और इसको हम बोर्ड में कैसे चेक करना है वो भी देखेंगे। लेकिन पहले हम जान लेते हैं कि हम एक Parallel कनेक्टेड resistor के बारे में भी कुछ इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं, उसके बाद हम इसका जो प्रैक्टिकल है वो करके देखेंगे और हम पता लगाएंगे कि कोई resistor Series है या Parallel है और उसका जो सोल्यूशन है वो किस तरह से कर सकते हैं, उसकी भी इन्फॉर्मेशन हम आगे लेने वाले हैं। तो दोस्तों आप वीडियो में बने रहिएगा। तो पहले हम resistor की Parallel कनेक्शन के बारे में थोड़ी इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं। तो दोस्तों जो resistor इस तरह से कनेक्टेड होता है, यानी कि प्लस और माइनस दोनों लाइन के बीच में बीचों बीच कनेक्टेड होता है, उस तरह की कनेक्शन को हम Parallel कनेक्शन ऑफ resistor बोलते हैं। पैरेलली कनेक्टेड जो resistor होता है वो वोल्टेज को डिवाइड करता है, यानी कि अगर यहाँ पे 3.7 वोल्ट हम इसको सप्लाई कर रहे हैं तो जो 3.7 है वो दो हिस्सों में डिवाइड हो जाएगा। कुछ वोल्टेज वो पार्ट की तरफ चला जाएगा और कुछ वोल्टेज वो resistor होते हुए जो नेगेटिव लाइन है वहाँ पे चला जाएगा। तो अगर वोल्टेज को डिवाइड करना है तो हमें resistor को पैरेलली कनेक्शन करना होता है। वोल्टेज डिवाइड का मतलब होता है मतलब ज़्यादा वोल्टेज को कंट्रोल करना। तो किसी पार्ट को अगर बहुत ही कम वोल्टेज चाहिए लेकिन अगर हम उसको बहुत ही ज़्यादा वोल्टेज दे रहे हैं तो इस तरह की कंडीशन में हमें resistor को Parallel में कनेक्शन करके उस वोल्टेज को डिवाइड करना होता है। तो दोस्तों इस तरह से कनेक्शन करने पर वोल्टेज डिवाइड हो जाता है और जो पार्ट है उसको जितना ज़रूरी है उतना वोल्टेज मिल पाता है। कम वोल्टेज की ज़रूरत होने पर ही हम resistor को मोस्टली पैरेलली कनेक्शन करते हैं। तो resistor को इस तरह से कनेक्शन करने पर अब किस साइड में ज़्यादा वोल्टेज आएगा, मतलब पार्ट को ज़्यादा वोल्टेज आएगा या इस लाइन में ज़्यादा वोल्टेज आएगा, तो वो डिपेंड करता है कि ये दोनों में से किसका रेजिस्टेंस ज़्यादा है, मतलब ये जो लोड है उसका रेजिस्टेंस ज़्यादा है या ये जो resistor है उसका रेजिस्टेंस ज़्यादा है। तो दोस्तों किसी भी लोड के अंदर भी रेजिस्टेंस होता है, यानी कि वो भी वोल्टेज को अपोज करने की उसकी कैपेसिटी होती है, जिसे हमें रेजिस्टेंस या इम्पीडेंस भी बोल सकते हैं। तो ये जो लोड है उसका इम्पीडेंस या जो resistor है उसका वैल्यू भी, दोनों में से किसका वैल्यू ज़्यादा है। अगर इसका वैल्यू ज़्यादा है तो इसमें कम वोल्टेज आएगा, अगर इसका वैल्यू ज़्यादा है तो इसमें कम वोल्टेज आएगा। मतलब जो वोल्टेज का फ्लो होता है वो लो रेजिस्टेंस पाथ में ज़्यादा होता है, यानी कि जिस पाथ में जो रेजिस्टेंस है उसका वैल्यू कम है उसमें ज़्यादा वोल्टेज फ्लो होगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो इस कंडीशन में जो पार्ट में है वो कम वोल्टेज आ रहा है और जो resistor है उसमें ज़्यादा वोल्टेज आ रहा है। इसका मतलब हो गया ये जो पार्ट है उसका रेजिस्टेंस ज़्यादा है और ये जो resistor है उसका रेजिस्टेंस कम है कंपेयर टू, मतलब ये दोनों को अगर हम कंपेयर करें तो इसका रेजिस्टेंस ज़्यादा है और इसका रेजिस्टेंस कम है, क्योंकि इसमें ज़्यादा वोल्टेज आ रहा है और इसमें कम वोल्टेज आ रहा है। लेकिन अगर इसका रेजिस्टेंस ज़्यादा होता तो इसमें ज़्यादा वोल्टेज फ्लो होता और इसमें कम वोल्टेज फ्लो होता। तो दोस्तों अगर वोल्टेज को डिवाइड करना है दो हिस्सों में तो हम resistor को पैरेलली कनेक्ट करके इस तरह से वोल्टेज को डिवाइड करके जितना वोल्टेज पार्ट को ज़रूरत है, जितना वोल्टेज पार्ट को ज़रूरत है उतना हम पार्ट को सेंड कर सकते हैं और बाकी वोल्टेज को डिवाइड करके हम निगेटिव लाइन में सप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आपको Series और Parallel कनेक्शन की टोटल इन्फॉर्मेशन हो गई होगी। तो आगे हम देखते हैं how to find resistor connected in series, यानी कि resistor Series में कनेक्टेड है या नहीं है उसको हम किस तरह से फाइंड कर सकते हैं। और फॉल्ट इन Series कनेक्शन, अगर resistor कोई Series में कनेक्टेड है तो उसमें फॉल्ट आ जाए तो उसको हम किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं और उसमें फॉल्ट आ जाने से मोबाइल में किस तरह का प्रॉब्लम हो सकता है, इसकी इन्फॉर्मेशन हम आगे लेते हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि resistor को एक resistor Series कनेक्टेड है या नहीं है उसको किस तरह से पता करना है। तो पहले मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, फिर मैं उसको आपको टेस्ट करके भी दिखाऊंगा। तो सबसे पहले to find resistor connected in series, यानी कि resistor Series में कनेक्टेड है या नहीं है वो फाइंड करने के लिए हमें क्या करना होगा, जो ग्राउंड होता है, मतलब जो नेगेटिव लाइन होता है पार्ट में जाने वाला, या कोई भी मतलब मोबाइल के बोर्ड में आप देख सकते हैं इस तरह का बहुत सारे बड़े-बड़े पॉइंट बने, बना होता है, तो उस पॉइंट को हम नेगेटिव लाइन या माइनस लाइन बोलते हैं। तो इस माइनस लाइन पे हमें मल्टीमीटर का एक तार को रखना है और जो दूसरा तार है उसे हमें इस, इस दोनों पॉइंट में चेक करना है। तो इस दोनों पॉइंट में चेक करने के बाद इसका और इसका कनेक्शन कोई नहीं है और इसका और इसका भी कनेक्शन कोई नहीं है, तो ये दोनों के बीच में भी बीप नहीं आएगा और इस दोनों के बीच में भी बीप नहीं आएगा। तो इस तरह से चेक करने पर अगर किसी भी resistor का कोई भी एंड में बीप का कनेक्शन नहीं दे रहा है ग्राउंड के साथ, तो उस तरह का अगर resistor का कनेक्शन हमें पता चलता है तो उसे हम Series कह सकते हैं। तो दोस्तों चलिए अब इस प्रोसेस को हम एक बार टेस्ट करके भी देख लेते हैं। यहाँ पे मेरे पास मोबाइल का कुछ बोर्ड मैंने यहाँ पे रखा हुआ है और मल्टीमीटर को लेके मैं इसको टेस्ट करके मैं आपको दिखा देता हूँ। तो मल्टीमीटर को सबसे पहले हमें बीप रेंज में सेट करना है, तो चलिए इसको बीप रेंज में सेट कर लेते हैं। और बीप रेंज में सेट कर लेने के बाद क्या होगा, इसको इसका जो दोनों लीड है, मल्टीमीटर का जो दोनों लीड या जो प्रोब, इसको टच करने पर इस तरह से बीप साउंड देगा। तो चलिए मैं आपको कोई resistor को चेक करके दिखाता हूँ। और चेक करने पर और चे-, इसको चेक करने के लिए क्या करना है, हमें कोई एक तार को ग्राउंड के साथ इस तरह से रख देना है और फिर resistor का जो एंड होता है दो, दोनों एंड उसमें हमें चेक करना है। तो आप तो दोस्तों एक मोबाइल की बोर्ड में resistor की पहचान हम कैसे कर सकते हैं और उसकी कितने टाइप होती है, कितना और काम क्या होता है, इस सभी का इन्फॉर्मेशन के लिए मैंने पहले भी वीडियो बना के इस चैनल पे रखा हुआ है, तो उस वीडियो का आप ज़रूर देखें और उसको देखने के बाद आपको resistor का और भी बहुत सारे इन्फॉर्मेशन हो जाएगा। उसके बाद इस वीडियो को आप अच्छी तरह से समझ पाओगे। तो दोस्तों, तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे resistor है, दो resistor यहाँ पे रखा हुआ है। तो इसको मैं ग्राउंड के साथ चेक करता हूँ, ग्राउंड के साथ। दोस्तों इसका जो दोनों एंड है उसमें हमें चेक करना है। तो इसको इस तरह से चेक करने पर इसमें कोई बीप नहीं दे रही है और इसका जो दूसरा एंड है उसमें चेक करते हैं तो दूसरा एंड में भी आप देख सकते हो कोई भी बीप नहीं दे रही है। तो इसका मतलब क्या होगा, ये जो resistor है वो Series कनेक्शन है। तो दूसरे resistor को भी चेक करते हैं। दूसरे resistor को चेक करने पर भी आप देख सकते हो इसमें भी कोई वैल्यू नहीं दे रही है, मतलब इसका दोनों एंड में बीप मतलब ग्राउंड के साथ इसका कोई भी कनेक्शन नहीं दिखा रहा है। तो, तो दोस्तों ग्राउंड के साथ अगर कोई resistor का कनेक्शन नहीं है तो उस तरह की resistor को हम Series कनेक्टेड resistor कहते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप कोई भी resistor का जो कनेक्शन है वो फाइंड कर सकते हो। चलिए मैं कुछ और resistor को भी आपको चेक करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे बहुत सारे resistor हैं, तो हम यहाँ पे चेक करते हैं। इसको एक मतलब मल्टीमीटर के एक तार को ग्राउंड करते हैं, कोई भी तार को ग्राउंड कर सकते हो आप। तो इसमें चेक करने पर आप देख सकते हो यहाँ पे ये भी resistor Series है, ये भी Series है, ये भी Series है। आप देख सकते हो यहाँ पे भी एक resistor है, तो इसको चेक करने पर एक ग्राउंड के साथ बीप दे रहा है और इसका जो दूसरा एंड है वो बीप नहीं दे रहा है ग्राउंड के साथ। तो ये resistor Series नहीं है, मतलब ये जो resistor है ये Series नहीं है। तो इसका अगर कोई एंड अगर ग्राउंड के साथ बीप दे रहा है तो उसका वो जो resistor है वो Series नहीं होता है, लेकिन अगर कोई भी एंड ग्राउंड के साथ बीप नहीं दे रहा है तो उसका जो कनेक्शन है वो Series होता है। तो दोस्तों इस तरह से हम resistor का कनेक्शन Series और Parallel क्या है वो आइडेंटिफाई कर सकते हैं। और उसके बाद चलिए अब इसके सोल्यूशन जानते हैं, यानी कि resistor अगर Series में लगने वाला जो resistor है उसमें कोई फॉल्ट आ जाता है तो उसमें फॉल्ट आने पर क्या प्रॉब्लम हो सकता है और उसका सोल्यूशन हम किस तरह से कर सकते हैं उसकी भी इंफॉर्मेशन ले लेते हैं। तो दोस्तों Series में resistor जो है वो मानिए ओपन हो गया, इस तरह से ब्रेक हो गया है, मतलब वो जल गया है। तो जलने के कारण क्या होगा, इसका जो लाइन का कनेक्शन है वो ब्रेक हो जाएगा। इस तरह से ब्रेक होने पर ये जो पार्ट को मिलने वाला वोल्टेज है वो भी जीरो हो जाएगा, मतलब इधर से कितना भी वोल्टेज आएगा लेकिन इस पार्ट को जीरो वोल्टेज मिलेगा। तो इस पार्ट काम करना छोड़ देगा और उसके बाद जो mobile का फंक्शन है जिस पार्ट में भी जिस मतलब जिस सेक्शन में का जो resistor फॉल्ट आया उस सेक्शन का जो काम है वो बंद हो जाएगा। और दूसरा फॉल्ट क्या हो सकता है, वैल्यू इंक्रीज हो सकता है, यानी कि resistor का जो वैल्यू पहले मानिए इसका वैल्यू मानिए टेन ओम था तो वो बढ़ के ज़्यादा हो गया, मतलब हंड्रेड ओम या हज़ार ओम कितना भी हो गया। तो ज़्यादा हो जाने पर क्या होगा कि जो जितना इसको वोल्टेज आना चाहिए उतना वोल्टेज नहीं जा पाएगा, यानी कि जिसको मिलने वाला वोल्टेज कम हो जाएगा। वोल्टेज लो हो जाने पर इसका जो फंक्शन है वो प्रॉपर नहीं हो पाएगा। मतलब ये फंक्शन कर भी सकता है और नहीं भी कर सकता है, लेकिन प्रॉपरली ये फंक्शन नहीं करेगा। तो दोस्तों Series में जो resistor है वो ख़राब होने पर इस तरह का फॉल्ट हो सकता है, मतलब उसका जो आगे का पार्ट है वो काम करना बंद कर देगा। तो अगर इस तरह का कोई फॉल्ट आ चुका है किसी पार्ट में, तो दोस्तों कोई भी अगर पार्ट काम नहीं कर रहा है तो उस पार्ट के जो वोल्टेज लाइन होते हैं उसमें कनेक्टेड जो resistor होता है उसको आपको चेक करना है और चेक करने के बाद और resistor को किस तरह से चेक किया जाता है इसकी इन्फॉर्मेशन मैंने पहले वीडियो में दे दिया है, तो उस वीडियो को आप जरूर देख लें। और इसको चेक करने के बाद अगर इसमें फॉल्ट है तो आप इसका सोल्यूशन किस तरह से कर सकते हो। तो इसका एक जो सोल्यूशन हो गया है मतलब इसको रिप्लेस करना है, मतलब इसका वैल्यू जितना पहले था उतना ही वैल्यू डाल के आप इसको रिप्लेस कर सकते हो, नए resistor ला के उसमें डाल सकते हो, परफेक्ट सोल्यूशन। लेकिन मोस्टली टेक्नीशियन ये काम नहीं करते क्योंकि हमें resistor सेम वैल्यू का resistor को आइडेंटिफाई करना बहुत ही मुश्किल होता है। तो इसका सोल्यूशन हम किस तरह से कर सकते हैं, यानी कि ये जो resistor ख़राब हुआ है तो उसको हम दोनों साइड में इस तरह से तार से जोड़ देंगे, तो इसको जंपर बोला जाता है। तो जंपर करने के बाद क्या होगा, जितनी भी वोल्टेज यहाँ पे यहाँ से जाएगा, मानिए 3.7 वोल्ट जा रहा यहाँ से हम दे रहे हैं, तो इसको भी 3.7 वोल्ट मिलेगा, लेकिन इसको चाहिए था 3.5 वोल्ट, लेकिन अब जा रहा है कितना 3.7 वोल्ट। तो क्या होगा, ये पार्ट काम तो करेगा लेकिन इसका लाइफ जो होगा वो कम हो जाएगा, मतलब ये मतलब इसमें फॉल्ट आने का चांसेस भी रहता है, लेकिन ये काम करने लगेगा। मतलब काम नहीं करने से इसको काम करने जैसा हमें बना देना है। लेकिन इसका परफेक्ट सोल्यूशन करने के लिए आपको क्या करना होगा, सेम वैल्यू का resistor जो है उसको रिप्लेस करना होगा। लेकिन मोस्टली जो टेक्नीशियन है वो इसको क्या कर देते हैं, जंपर कर देते हैं। अगर Series में है तो, तो जंपर करने के बाद क्या होता है, वो पार्ट काम करने लगता है। लेकिन वो पार्ट को क्या होता है, थोड़ा ज़्यादा वोल्टेज मिल रहा होता है, तो ज़्यादा वोल्टेज मिलने से इसका जो हीट है वो ज़्यादा हो जाता है, यानी कि मोबाइल गर्म होने का कुछ प्रॉब्लम इस तरह से आ सकता है। लेकिन मोबाइल मतलब काम करने मतलब मोबाइल का जो फॉल्ट है वो दूर ज़रूर हो जाता है। तो इसका जो सॉल्व मतलब इसका जो इजी सॉल्यूशन है वो जंपर सॉल्यूशन है। तो आप इस तरह का अगर कोई फॉल्ट आ रहा है Series में resistor का जो फॉल्ट आ रहा है तो उसको आप जंपर करके सोल्यूशन कर सकते हो और जो फॉल्ट है वो रिपेयर हो जाएगा। तो दोस्तों इस आगे वाले वीडियो में हम मोबाइल का जो Parallel कनेक्टेड resistor होता है उसको किस तरह से आइडेंटिफाई कर सकते हैं, उसमें जो फॉल्ट आ रहा है तो उसको हम किस तरह से रिपेयर कर सकते हैं, इसकी टोटल इन्फॉर्मेशन में भी मैं आपको देने वाला हूँ। लेकिन ये वीडियो बहुत ही लंबा हो गया, इसीलिए मैं इसका इन्फॉर्मेशन मैं आपको अगले वीडियो में दूंगा। तो दोस्तों हमारे चैनल को देखते रहिए। तो दोस्तों मोबाइल और बहुत सारे electronics डिवाइस की ट्रेनिंग और रिपेयरिंग से जुड़ी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, thanks for watching, bye for now.